Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है।
तो दोस्तों इस वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs discuss करने वाले हैं। टॉपिक होगा हमारा environment of April and May both month combined. ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर दे, इस वीडियो को लाइक कर दे। ऑलराइट, तो चलिए फ्रेंड्स अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपके लिए कुछ important information.
Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है। हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको Current Affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको Current Affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे Current Affairs के सेक्शन में आ जाएंगे। हमारा Current Affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम चार से पाँच बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको Current Affairs Hindi में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के बीस क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको Current Affairs के, Current Affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस, आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। पचास क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, पचास क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के Current Affairs मिलेंगे। ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF. PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर वन ईयर, एक होगा फॉर टू ईयर। अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप दो साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात यह है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली पीडीएफ मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस एग्जाम्स की पीडीएफ भी प्रोवाइड करती हैं जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज Current Affairs भी हम आपको बीस टाइप के पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं जिसमें बीस अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा क-, पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आप सभी फ्रेंड्स के लिए मेरी तरफ से एक गिफ्ट, जैसे ही आप पेमेंट करने वाले होंगे हमारी एप्लीकेशन में, वहीं पर आपको नीचे एक कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा। अगर वहां पर आप Vikas10 कोड डालते हैं तो आपको सीधा दस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। सिर्फ Vikas10 आपको कोड उसमें यूज करना है एंड मेरी तरफ से आप सभी के लिए एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट। तो जाइए जल्दी से हमारे कोर्सेज को देखिए एंड उसको परचेज कीजिए। तो आइए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज देखेंगे जो डिस्कवर की गई हैं एंड साथ-साथ जो साइक्लोन्स इंडिया को आए थे उन्होंने इंपैक्ट किया उसके बारे में पढ़ेंगे, जो क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, ठीक है। जो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बटरफ्लाई की स्पीशीज रिसेंटली डिस्कवर की गई थी साउथ वेस्टर्न घाट्स में, जिसका नाम रहा नाकाडूबा सिन्हाला रामास्वामी सदा सेवन, ठीक है। आई रिपीट, नाकाडूबा सिन्हाला रामास्वामी सदाशिवन, यह आपका नाम रहा नई बटरफ्लाई, एक नई स्पीशीज ऑफ बटरफ्लाई जो डिस्कवर की गई थी साउथ वेस्टर्न घाट में, ठीक है। याद रहेगा आपको, बस ये चीज याद रखनी है कहां पे डिस्कवर हुई और क्या नाम रहा उसका, ठीक। चलो नेक्स्ट हम बात करेंगे new species of plant that was discovered in Maharashtra, जिसका, जिसकी नेमिंग शरद पवार जो हमारे फॉर्मर एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं उनके नाम पे की गई और उस स्पीशीज का नाम रखा गया आर्गेरिया शरद चंद्रा जी, ठीक है। I repeat, शरद पवार, शरद पवार जो हमारे एग्रीक-, फॉर्मर एग्रीकल्चर मिनिस्टर रह चुके हैं इंडिया के, उनके नाम पे एक नई प्लांट स्पीशीज जो कि महाराष्ट्र में डिस्कवर की गई थी, नेमिंग की गई उसकी, जिसका नाम रखा गया अर्गेरिया शरद चंद्रा जी। ठीक है, अभी हमारे कौन है करंट, आप current agriculture minister of India कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। ठीक, सिंपल क्वेश्चन, इतनी ही इंफॉर्मेशन आपको याद रखनी है। अर्गेरिया शरद चंद्रा जी कहां डिस्कवर की गई? महाराष्ट्र में। ये नई प्लांट की स्पीशीज है, किसके नाम पे इसको नेमिंग की गई? शरद पवार के नाम पे इसको नेमिंग की गई, इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे थ्री बैंडेड रोज फिंच की। ये एक नई स्पीशीज ऑफ बर्ड्स की है जो आपकी अरुणाचल प्रदेश में देखी गई। ठीक है, इसी के साथ इंडियन एविएशन स्पीशीज का जो काउंट था 1340 हो गया। I repeat, नई बर्ड की स्पीशीज मिली अरुणाचल प्रदेश में, इंडियन स्टेट में, जो है three branded, uh, three banded rose finch. याद रहेगा, थ्री बैंडेड रोज फिंच कहां मिली? कॉनिफोरस फॉरेस्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश में इसको मिली। और इसी के साथ जो एविएशन स्पीशीज रहेगी, जो टोटल स्पीशीज काउंट हो जाएगा वो हो जाएगा 1340 का। ऑलराइट, नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे रिसेंटली इजिप्ट में एक्सकेवेशन हुआ, मतलब डिगिंग की, देखा गया, खोदा गया, नई सिटी फाउंड की गई और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सकेवेशन रहा जिसकी वजह से हमें लॉस्ट गोल्डन सिटी मिली इन लक्सर। ये 3000 साल पुरानी सिटी है आपकी, लॉस्ट गोल्डन सिटी या फिर राइज ऑफ एटन, इसको दोनों नाम से जाना जाता है। ठीक, कोई भी नाम आ जाए, राइज ऑफ एटन या फिर लॉस्ट गोल्डन सिटी, आपको याद रखना है ये कहां पे मिली? लक्सर में मिली, जो कि इजिप्ट में है। ठीक, चलिए पहली चीज। दूसरी आपको याद रखना है कि सबसे जो इंपॉर्टेंट डिस्कवरी मानी जाती है ना आज के टाइम में इजिप्ट की, वो है टॉम्ब ऑफ तूताखामेन का मिलना। ऑलराइट, ये कहां पे है? ये सिटी जो आपकी अभी हमें मिली है, the city is located on the west bank of Nile river के वेस्ट बैंक पे मिली थी। ठीक है, नाइल रिवर यहां से जाती थी। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे ब्लू नेचर अलायंस। ये ब्लू नेचर अलायंस, अलायंस क्या होता है कि कुछ कई लोगों का साथ में मिलके आ जाना किसी टॉपिक पे या किसी पर्टिकुलर फील्ड में आगे बढ़ना। तो ब्लू नेचर अलायंस कुछ एक पांच कंपनी या फिर कई पार्टनर, पांच फाउंडर रहेंगे इसके, वो मिलके साथ आए, पांच ऑर्गेनाइजेशन जो कि आपके एनवायरनमेंट पे वर्क करती है, जो पॉल्यूशन पे वर्क कर रही है, ठीक है, ये सब मिलके आए साथ में। इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की ब्लू नेचर अलायंस से। इनका इन्होंने क्या बोला कि हम 18 million square kilometre of world ocean को प्रोटेक्ट करेंगे, साफ करेंगे, उसकी देखभाल करेंगे, वहां पे मतलब जो भी आपकी स्पीशीज है उनका भी ध्यान रखेंगे। ठीक, तो अठारह की स्क्वायर किलो, अठारह मिलियन स्क्वायर किलोमीटर आपका कितना हो जाता है रफली, ये 5% है ऑफ द वर्ल्ड ओशन का। तो ब्लू नेचर अलायंस रहा, 18 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर की बात की गई, अगले 5 साल तक ये इनका ध्यान रखेंगे। और जो 5 पार्टनर्स हैं उनको याद रखिए, वो हैं conservation international, the Pew charitable trust और the global environment facility, Minderoo foundation and the Rob and Melanie Walton foundation. ये 5 आपकी ये पांच आपकी ऑर्गेनाइजेशन रही, ठीक। फिर अगर कुछ अगर हम बात करें टारगेटेड सेवन लोकेशन क्या है, जैसे Antarctica, Fiji, Canada, Seychelles, Palau, Western Indian Ocean, ये इन यहाँ पे इनका काम किया जाएगा। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हम बात करेंगे, जैसे आप ये देख सकते हैं हम इनको ड्रैगन फ्लाई बोलते थे पहले, ठीक है, याद हो तो अगर आपको बचपन में ड्रैगन फ्लाई, ये एस इनका नाम जो है इस स्पीशीज का नाम है डेम्स फ्लाई, ठीक, क्या नाम है? डेमसेल फ्लाई। कहां पे डिस्कवर की गई है? वेस्टर्न घाट में डिस्कवर की गई, महाराष्ट्र स्टेट नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। तो नई दो species of damsel fly discover की गई वेस्टर्न घाट महाराष्ट्र में, एंड इनका नाम भी है Euphaea dosgarnensis and Euphaea pseudo dispar. Alright, याद रखिएगा कहां पे डिस्कवर की गई ये दोनों स्पीशीज डेम्स फ्लाई की, महाराष्ट्र में, स्टेट का नाम पूछा जाए तो। ऑलराइट, और इसके अलावा क्या याद, दो स्पीशीज का नाम Euphaea dosgarnensis and Euphaea pseudo dispar. Alright, चलिए दोनों चीज इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे एक हेर्पेटोलॉजिस्ट क्या होता है, सबसे पहले ये बता दो, ये होता है the person who studies reptiles and amphibians. Alright, उनकी जो स्टडी करता है उनको हर्पेटोलॉजिस्ट बोलते हैं। तो दीपक वीरप्पन के ऑनर करने के लिए इनके बिहाफ, इनके नाम के बिहाफ पर एक नई स्पीशीज ऑफ स्नेक को नेमिंग की गई जिसका नाम है जाइलोफिलिस दीपाकी। तो जाइलोफिलिस क्या है? एक नई स्पीशीज ऑफ टाइनी स्नेक जो कि वेस्टर्न घाट्स में डिस्कवर की गई, और स्टेट का नाम पूछा जाए तो कन्याकुमारी याद रख, ओ सॉरी तमिलनाडु याद रखना है। तमिलनाडु में आपकी जाइलोफिलिस दीपाकी जो कि नई स्पीशीज ऑफ टाइनी स्नेक है ये डिस्कवर की गई, और ये आपको याद रखना है कि ये वुड स्नेक भी बोलते हैं इसको, ठीक है। इसका निकनेम भी आप याद रखिएगा दिया है Deepak's wood snake. Alright, चलिए फिर आते हैं इसके बारे में। ये जो स्पीशीज है ना आपकी, ये एंडेमिक कहाँ पे है? To Tamil Nadu and found in the rubber banana and coconut farms. एक आपको अच्छी चीज बताता हूँ, जहां पे भी केले के पेड़ होंगे ना वहां पे सबसे ज्यादा सांप आपको मिलेंगे। इनकी जो महक होती है केले के पेड़ की, वो अट्रैक्ट करती है इनको, और ज्यादा से ज्यादा आपके स्नेक आपके केले के पेड़ के पास मिलते हैं। ऑलराइट, तो स्पीशीज का नाम जाइलोफिलिस दीपाकी क्या है? न्यू स्पीशीज ऑफ स्नेक, किसके नाम पे बिहाफ की गई? हर्पेटोलॉजिस्ट दीपक वीरप्पन के बिहाफ पे इनको नेमिंग की गई। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हम बात करेंगे ब्रायोक्रूमिया मालाबारसिया। ये एक नया ब्रायोफाइटा की स्पीशीज डिस्कवर की गई थी, कहां पे? केरला में। एंड ये किसके नाम पे बिहाफ की गई? मालाबार, क्योंकि मालाबार रीजन में वहां पे फाइंड आउट की गई, इसीलिए मालाबार इसका नाम जो नेमिंग की गई वो क्या की गई? ब्रायोक्रूमिया मालाबारिका। ऑलराइट, ठीक है। ये जो स्पीशीज की डिस्कवर की गई, रिसर्चर्स गए तो उसमें याद रखिए ना बोटेनिस्ट, बोटेनिस्ट होता है जो स्टडी करता है प्लांट्स को। Led by Manjushri Nair discovered the new species of this bryophyta in the Malabar Wildlife Sanctuary. कहां पे मिली? मालाबार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। इसी रीजन से इसका नाम मालाबारसिया भी पड़ा।
ठीक, कहां पे मिली? केरला की डिस्ट्रिक्ट में मिली, वेस्टर्न घाट्स इन केरला, काफी इंपॉर्टेंट। स्टेट का नाम पूछा जाए तो कहां मिली? केरला में। अगर आपसे पूछा जाए कि किस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में हुआ तो वो है मालाबार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ठीक है, इसी वजह से इसका नाम मालाबार रीजन के बिहाफ पे पड़ा था। ठीक, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे पांच फाइव डीप एक्सपीडिशन की। ये फाइव डीप एक्सपीडिशन एक्चुअली है क्या? रिसर्चर्स ने हमारे जो पांच ओशन है उनकी डीपेस्ट पॉइंट को मेजर करा एंड आपको जो वो पांच डीपेस्ट पॉइंट है ना वो याद रखना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए ये फाइव डीप एक्सपीडिशन याद रखना कि deepest point of world, uh, oceans के नापने के लिए ये एक एक्सपीडिशन लॉन्च किया गया था। तो देखिए सबसे पहला ओशन है हमारा अटलांटिक ओशन। तो जो डीपेस्ट पॉइंट है वो क्या है? ब्राउनसन डीप, ये 8378 मीटर डीप है। सेकंड है हमारा साउदर्न ओशन, जिसको हम एंटार्क्टिक ओशन के नाम से जानते हैं। इसका जो डीपेस्ट पॉइंट है वो है फैक्टोरियन डीप, 7432 मीटर का। फिर आता है इंडियन ओशन, जिसका अभी अननेम्ड डीप है और ये सात हज़ार एक सौ अट्ठास, one, seven thousand one hundred eighty seven metre deep है, जो कि जावा ट्रेंच में है। फिर आता है पैसिफिक ओशन, इसको चैलेंजर डीप के नाम से भी जाना जाता है और ये 10,924 मीटर डीप रहेगा। फिर आता है आपका आर्कटिक ओशन, इसको मॉली होल भी कहा जाता है और ये 5,551 मीटर डीप है। Alright, moving on, next हम बात करेंगे नई स्पीशीज मिली एशियन ग्रेसाइल स्किंक की, जो कि नीलगिरी हिल्स में डिस्कवर की गई। अब ये नीलगिरी हिल्स में डिस्कवर की गई है, इसी रीजन से इसका जो नाम रखा गया वो रखा गया सुबडोलोसेप्स नीलगिरीनेसिस। ऑलराइट, सबडोल, सबडोलुसेप्स नीलगिरीनेसिस, इसी वजह से नीलगिरीनेसिस का नेमिंग जो है नीलगिरी हिल्स की वजह से लिया गया, आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन में अगर ये आपका नेम दे दे तो आप इजीली पता लगा सकते हैं कि ये आपकी स्पीशीज कहाँ डिस्कवर की गई थी, नीलगिरी हिल्स में। और ये क्या है, एशियन ग्रेसाइल स्किंक। ये आपको स्नेक जैसा लगेगा लेकिन एक्चुअली ये स्नेक नहीं होता, ये एक स्किंक होता है। ठीक, तो ये कहाँ डिस्कवर की गई, तमिलनाडु में। तमिलनाडु में कहाँ पे अगर हिल्स की बात करें तो नीलगिरी हिल्स में डिस्कवर की गई। ऑलराइट, फिर a group of herpetologists gathered for the South Asian Reptile Red List Assessment organized by the IUCN discovered a new species of Asian gracile skink. कहां पर? तमिलनाडु में नीलगिरी हिल्स में। ऑलराइट, ये वेनमस स्नेक्स नहीं, ये वेनमस नहीं, नॉन वेनमस होते हैं स्नेक, याद रखिए। बेशक ये स्नेक जैसे दिखते हैं बट इनमें जहर नहीं होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे साइक्लोन तौतके की। साइक्लोन तौतके से रिलेटेड आपको 3 से 4 क्वेश्चन आ सकते हैं, वो ही याद रखने हैं, ज्यादा इंफॉर्मेशन में मत बढ़ना। देखो तौतके, सबसे पहले तो तौतके का नाम बता दो, इसको नेमिंग किसने की, नेमिंग की गई इसकी म्यांमार कंट्री के द्वारा। इसका मतलब है गैको, पहली चीज। दूसरी चीज, ये कहां पे आके इसने लैंड किया इंडिया में, गुजरात स्टेट में इसमें लैंड करा। ठीक है, ये ओरिजिनेट कहां से हुआ था, मतलब स्टार्ट कहां से हुआ था, ये हुआ था आपका अरेबियन सी से स्टार्ट हुआ था। तो साइक्लोन तौतके गुजरात में लैंड हुआ, ओरिजिनेट हुआ अरेबियन सी से और इसका नाम दिया गया म्यांमार कंट्री के द्वारा। ठीक, पहली चीज इंपॉर्टेंट हो गई।
फिर, फिर हम बात करेंगे प्लेटिसेप्स जोसेफी की। प्लेटिसेप्स जोसेफी भी आपकी एक रेसर स्नेक की स्पीशीज है जो रिसेंटली डिस्कवर की गई थी तमिलनाडु में। Alright, platypus josephi racer snake की स्पीशीज तमिलनाडु में डिस्कवर की गई। ऑलराइट, इंपॉर्टेंट याद रहेगा। चलो, एंड ये जो नई स्पीशीज है ना प्लेटिपस जोसेफी, ये किसके बिहाफ पे नेम की गई थी? ये लेट हर्पेटोलॉजिस्ट नवीन जोसेफ को ऑनर करने के लिए उनकी, उनके नाम के बिहाफ पे इसको नेम किया गया। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हम बात करेंगे एक अफ्रीकन वायलेट प्लांट की जो रिसेंटली डिस्कवर किया गया नॉर्थ ईस्ट रीजन इंडिया में। आप इसको याद रखते हैं मिजोरम में और म्यांमार में बेसिकली इसको डिस्कवर किया गया और इसका नाम है दीदी मोरकार्पस विकी फंकी। ठीक है, दीदी मोरकार्पस विकी फंकी ये अफ्रीकन वॉलेट प्लांट है जो कहां डिस्कवर किया गया? नॉर्थ ईस्ट इंडिया में इसको डिस्कवर किया गया। ठीक, फिर ये जो नेमिंग की गई है डॉक्टर विकी एन फंक के नाम पे, इनके ये एक काफी दिग्गज और जाने माने बॉटनिस्ट हैं जो कि Smithsonian Institute of United State में पढ़ाते हैं, उनके पढ़ाते थे बेसिकली, उनकी निधन हो गया है, तो उनके बेसिस, उनके नाम के बिहाफ पे इस स्पीशीज को नेमिंग की गई। ऑलराइट, क्या नाम है? दीदी मोरकार्पस विकी फंकी, जो कि अफ्रीकन वायलेट प्लांट की स्पीशीज है, कहां डिस्कवर की गई? नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे वर्ल्ड का लार्जेस्ट आइसबर्ग जिसका ए सेवेंटी सिक्स नेमिंग की गई, वो टूट गया है एंटार्क्टिका से और किस सी में मिल गया है? वेडल सी में। I repeat, world's largest iceberg A seventy six उसकी नेमिंग की गई और ये एंटार्क्टिका से टूट के वेडल सी में मिल गया है। ये बहुत ही बड़ा आइसबर्ग है, 170 किलोमीटर लंबा और 25 किलोमीटर वाइड ये आपका आइसबर्ग रहेगा और ये बहुत ज्यादा एक बुरी खबर कह सकते हैं एनवायरमेंट के लिए, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ही ये आपका टुकड़ा टूटा है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे अब साइक्लोन यास की। देखिए पहले हमने बात की थी साइक्लोन तौतके की, अब बात करेंगे साइक्लोन यास की। सिमिलर चीज याद रखनी है, कहां पे आके कौन सी स्टेट पे इंडिया पे इंपैक्ट करा, वो था उड़ीसा। ठीक है, आपका साइक्लोन यास स्टार्ट कहां से हुआ? बे ऑफ बंगाल से स्टार्ट हुआ। इसकी नेमिंग किसके द्वारा की गई? ओमान कंट्री के द्वारा इसकी नेमिंग की गई। अगर हम तौतके की बात करते हैं, ठीक है, तौतके कहां से ओरिजिनेट हुआ था? अरेबियन, अरेबियन सी से ओरिजिनेट हुआ था। ठीक है, अटैक इस ये आके लैंड कहाँ हुआ था? गुजरात स्टेट में लैंड हुआ था। फिर अगर साइक्लोन यास की बात करें, ये ओरिजिनेट कहाँ से हुआ था? बे ऑफ बंगाल से ओरिजिनेट हुआ था। लैंड कहाँ पे हुआ? ओडिशा में लैंड हुआ। इसकी नेमिंग किसने की थी? म्यांमार ने की थी। ठीक है, इसकी नेमिंग किसने की? ओमान ने की। ये 3 से 4 क्वेश्चन याद रखिए एंड आपका पूरा टॉपिक क्लियर हो गया ये। ऑलराइट, तो फ्रेंड्स ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको आज हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारे कंटेंट से रिलेटेड या फिर हमारे कोई ऐप से इशू आ रहा है, कोई भी आप आपको प्रॉब्लम है, तो आप हमारी जीमेल आईडी जो कि है support at the rate of affairs cloud dot com या फिर हमारा number nine six double seven triple three eight six two पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड हमारी टीम जल्दी से जल्दी आपके इशू को रिजॉल्व करने में आपकी सहायता करेगी। So take care.